आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं copyright रिलेटेड मिथ्स यानी गलतफहमियों के बारे में। तो क्या हाल है दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं copyright से रिलेटेड गलतफहमियों के बारे में। अब इसके पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बताया था कि copyright kya hota hai और कहाँ कहाँ पर लगता है, कहाँ कहाँ पर नहीं लगता है। तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं और वहाँ आपको समझ में आ जाएगा कि copyright कहते किसे हैं और कहाँ कहाँ पर लगता है। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं copyright से रिलेटेड कुछ मिथ्स हैं, कुछ गलतफहमियाँ हैं उनके बारे में। तो इस वीडियो में हम सात ऐसी गलतफहमियों के बारे में बात करेंगे जो कि copyright से रिलेटेड है। तो स्टार्ट करते हैं पहले मिथ से। सबसे पहला है giving credit to the copyright owner means you can use their content. अब इसका ये मतलब होता है कि अगर आप copyright ओनर को क्रेडिट दे देते हैं तो आप उनका कंटेंट यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आप क्रेडिट देते हैं फिर भी आपके वीडियो पर copyright क्लेम या copyright strike आ सकता है। आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स को ऐसा करते हुए देखा होगा, वो लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं कि copyright लॉ दिस दिस, इस तरह से एक लंबा चौड़ा पैराग्राफ लिखा होता है और बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि ऐसा करने से वो copyright से बच सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा लिखने पर भी आपके वीडियो पर copyright आ सकता है अगर आप copyright मटेरियल यूज़ कर रहे हैं दूसरे का। तो दूसरा है claiming non profit means you can use any content. अब इस गलतफहमी में ये है कि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर वो नॉन प्रॉफिट मतलब कि सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए या फिर कुछ और पर्पस के लिए जहाँ वो कुछ पैसा अर्न नहीं कर रहे हैं उस चीज़ से, अगर वो ऐसा करते हैं तो वो कोई भी कंटेंट यूज़ कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं है। अगर आप कॉपीराइटेड मटेरियल यूज़ कर रहे हैं तो आपके वीडियो पर copyright स्ट्राइक या copyright क्लेम आएगा ही। अगर वो ओनर चाहे तो आपको स्ट्राइक दे सकता है, copyright इससे नहीं जाता है अगर आप नॉन प्रॉफिट के तरह यूज़ कर रहे हैं तो भी। तीसरी गलतफहमी ये है कि other creators are doing it so you can too, मतलब कि दूसरे क्रिएटर्स तो ऐसा कर रहे हैं तो फिर मैं क्यों नहीं कर सकता, मतलब मैं भी कर सकता हूँ। अब दूसरे क्रिएटर के साथ क्या केस है, उन पर copyright आया है नहीं आया है, वो लोग किस सिचुएशन में यूज़ कर रहे हैं, हो सकता है उन पर copyright आया हो, आपको नहीं पता हो। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर दूसरे लोग यूज़ कर रहे हैं तो आप भी कर सकते हैं। लॉ है कि आप नहीं यूज़ कर सकते copyright कंटेंट, इसका मतलब आप नहीं कर सकते हैं। दूसरे कर रहे हैं, हो सकता है उन पर भी आया होगा, आपको नहीं पता है, तो दूसरे कर रहे हैं ये देखकर मत करिए। तीसरा है म्यूज़िक सीडीज़ या फिर किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर सॉन्ग ख़रीदने से रिलेटेड। अब कई सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर आप पैसे पे करके आप सॉन्ग्स ख़रीदते हैं, या फिर पहले के टाइम पर ऐसा होता था कि लोग सीडीज़ वगैरह ख़रीदते थे या कैसेट ख़रीदते थे। तो ये सारे केसेस में ऐसा लोग सोचते हैं कि मैंने तो ये पे करके ख़रीदा है तो इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ, बट ऐसा नहीं है। आपने सिर्फ वो एक कैसेट ख़रीदा है, एक रिकॉर्डिंग ख़रीदा है या फिर किसी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर आपने वो गाना ख़रीदा है, आपने उसका राइट नहीं ख़रीदा है, तो copyright जो है वो अभी भी उसके ओनर के पास ही है, तो आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। अगर आप यूज़ करेंगे तो आप पे copyright स्ट्राइक या copyright क्लेम आएगा ही। पांचवी गलतफहमी है content you record from TV थिएटर और एनी अदर सोर्स। इसका ये मतलब है कि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर आप किसी सॉन्ग को टीवी से रिकॉर्ड करते हैं या रेडियो से रिकॉर्ड करते हैं या किसी कॉन्सर्ट में रिकॉर्ड करते हैं तो उस पर आपका राइट हो जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप उस तरह से रिकॉर्ड करके भी अपलोड करते हैं तो भी आपके ऊपर copyright आएगा ही, क्योंकि उसका राइट आपके पास नहीं आया, आपने सिर्फ उसको रिकॉर्ड किया है कहीं दूसरे सोर्स से। अगली गलतफहमी है ये कहना है कि copyright infringement is not intended, मतलब कि अगर आप डिस्क्रिप्शन में इस तरह से लिख देते हैं कि copyright को हम इन्फ्रिंज नहीं कर रहे हैं, हम बस इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए अपलोड कर रहे हैं, तो भी ऐसे केसेस में भी copyright आता है। ऐसा लिखने से कुछ नहीं होता है। लास्ट गलतफहमी है using few seconds of copyrighted material. अब इसका ये मतलब है कि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर मैं किसी सॉन्ग का या किसी दूसरे के वीडियो का दो तीन सेकंड यूज़ कर लेता हूँ तो ऐसे में copyright नहीं आएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उस केस में भी copyright आ सकता है और जो क्रिएटर है, ओनर है उसका, वो आपको स्ट्राइक दे सकता है। अब यहाँ पर fair use वाली आ जाती है, तो यहाँ पर थोड़ा सा मैटर थोड़ा सा क्रिटिकल हो जाता है, मतलब कि आपने किस सेंस में उसको यूज़ किया, क्यों यूज़ किया, उसका क्या पर्पस था, बहुत सारी चीज़ों से डील करना पड़ सकता है। तो अगर ओनर चाहे तो आपको copyright स्ट्राइक दे सकता है अगर आप उसके क्लिप का दो सेकंड या एक सेकंड भी यूज़ करते हैं करते हैं तो। तो ये थी copyright से रिलेटेड कुछ गलत फहमियाँ जो कि काफ़ी common है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जाकर आप पूरे आर्टिकल को भी पढ़ सकते हैं। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि अगली बार जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यार फिर मिलता हूँ अगली वीडियो में। बाय।